आज इस हिंदुस्थान बर के अंदर सिर्फ गांधी जैनती के उपर ही राज के उकाश क्यों होता है बाकी योद्ध जो लड़ चुके लोग जो इस आजादी के लिए इतने वर्षों तक लड़े उनका नाम कहा है इस एक साथ सवाल दे जिए फिर एक साथ जवाब ले लें आजकल गांधी वाद का मतलब ही हो गया कि खादी पैनो गांधी जी की फोटो लगा और नेधाकरी करो इसके लिए इस सोच के लिए जिम्मेदार कौन है आखिर प्रेशन सुदीप सर से है हम यंग जेनरेशन के लोग है और आप जैसे यंग ओथर आजकल एपसर्ड राइडिंग में ज्यादा इन्वाल हो रहे हैं जैसे रोमेंटिक लव स्टोरी पर ही जातर लोग रिख रहे हैं कोई रिवाल्शनरी राइटिंग में कोई बिलीव नहीं कर रहा तो क्या हम फ्यूचर में हमारी जेनरेशन के यंग राइटर से थोड़ा ब्रॉड माइंड़ होने एक्सपेक्ट कर सकते हैं क्या जो एक्सपेक्ट पाइट बटें पाइट पाइट इस की आज जो शी इट्स अलेटेश ट्रेंड पहले इंडियन ओधर उतना पड़ा नहीं जाता था इंडिया रहीं आज अगर एक इंडियन ओथर रिवलुशनरी पे लिखे गा तो उसको तुम पढ़ोगे लिए लिए भी इसमें है कि वह पॉलिटिकल बाते हमें समझा है जैसे आज चेतन बगद पे इतने सारे एलिगेशन हुए कि Who is He to teach us that how should we behave or what should we do? But then the thing is, we youth should also come together and even we should be that broad-minded that we need to do something to eradicate this corruption from India. And we don't know what is the start of it. इसमें यह है कि आज यूथ है आप लव पर लिखिये, रोमास को लिखिये तिकि लव में जो प्रॉब्लमस आते हैं उसको भी लिखिये लव समें क्या प्रॉबाबता है? लव गुरू बनने की कोजिश करिए एक सवाल जो सज्जन का था कि क्या ऐसा क्या है कि आइंसा और कायरता और उसके साथ साथ कहीं ने कहीं एक सवाल और निकल के आया कि क्यों गांधी के लिए ही क्यों नेशनल होलीडे रखा जाता है? बाकी सारे इतने freedom fighters के लिए क्यों नहीं रखा जाता है जब हिंदुस्तान का freedom moment चल रहा है हजार होनी लखों लोगों ने इसमें कुछ नो कुछ त्याग किया है कुछ नो कुछ बलिदान दिया है लोग कितने जले हमारा बाक से लेकर कहीं तक लोग गये हैं लोग लिए क्या चाहते हैं कि हरे एक जनमी दूश्व मनाया चाहे इस पॉसिबल अच्छा इनका है सवाल है कि वाइनोट भागससिंग वाइफ और गांधी वाइफ और गांधी पुले लिए उसके प्रिंसिपर चलने लग जाए अगर उनसींजीमारे प्राइमिनिस्टर है अनिल देता मिश्रा आपके सवाल का जवाब देरें सबसे में मोटो मैंनलब जहां तक मैंने सुना आए गांधीजी के बारे में हम मान रहें हम नहीं जानते उनके बारे में ज्यादा पर उन्होंने सबसे बात एक तो आज कासाब ने मलब कात अभी की कासाब को सबने देखा था फुटीज में गोलिया मारते हैं और कम से कम 50 लोगों की अट्या भी इस ताइब तब शत्या आज हमारा इता दबा दिया गया तो हम सत्या बोलने से डर रहे हैं तो हम क्यों बोले सत्या? जो आपने उधारन दिया चलिये मान लिया हम बदलाव चाहते हैं, right? यूँवांट चेंज, आइवांट चेंज, वर्यबड़ी वांट चेंज बट इन एंपी स्पेस ते कांट बीचेंज वी आप तो ब्रीग आउट थीज नहीं होगा सो नारे, सिर्फ नारे बाजी से कुछ नहीं होगा अगर आप बदलाव चाहते हैं तो आपको उस चेंज, उस बदलाव का जीता जाता प्रतीक बनना पड़े जूट का सहरा लिया अपने के जिवन रपना तो जो पहले कहा था हमने बड़े बड़े मंची, करुपत्य रपची, सब गलवे गए कसाब वाले में ये बात नहीं है कि उसे सजा नहीं दी जा रही है कोई सजा देने के लिए मना कर रहा है इस नाट पॉइंट, यहां सत्य की ही जीत हुई है उसे सजा दी जा रही है बात सिर्फ इतनी हो सकती है कि फासी दी जाए या ना दी जाए सेकिन गांदी जी के आंदोलन को अन्ना के आंदोलन से जो कंपेर किया है सर, I am like follower of the गांदी जी और मुझे लगता है कि गांदी जी जैसी नेतिकता और गांदी जी जैसी सत्यता अगर स्वेम में हैं स्वेम के साथ जुड़ेवे लोगों में हैं तो किसी भी हालत में वो आंदोलन फेल नहीं हो सकता अगर कोई यह हट करे अगर यह हट करे कि नहीं मेरी ही बात मानी जाए जैसा मैं कहूं वैसा ही चला जाए वो कभी भी सद्यांदोन नहीं हो सकता वो हट सकता है पीछ जारी है और यंगिस्तानन नीचे एक फोट है सरदार भगत सिंग की बिल्कुल 27 सेटमबर को उनका जनमदैन्टा अब दाने लोगों को नहीं पता होगा में दूसरी बात यह है कि 1931 में सरदार भगत सिंग यह चाहते थे कि सब को समान अधिकार मिले सब के पास समान पाउर होना चाहिए जैसा कि युमन राइट्स वाले करते हैं या फिर कहीं लोग ऐसी बाते आजगे पी करते हैं लेकिन कभी वो पुसिवल नहीं हुआ कि यहां को पड़ते नहीं बहुत पड़ते हैं प्रोडिकल साइंस की बुक्स में अलग से एक बुक भी आती है में तो और भारतिये विचार को में इनको गांधी जी पड़ा जाता है लेकिन तेईस साल की उमर में एक वंदा इतने विचार देख करके गया था और उन विचार अगर लागू की जाती तो ज्यादा बहतर होता और यंगिस्तान यह चाहता है कि वह व्यवस्ता लागू होनी चाहिए पैसा नहीं चाहिए हमें अंतिम कडियों में दो लाइन में क्या सुझाओ देना चाहते हैं कि गांधी और यूवा एक सोच के साथ जीने लगे आज की में हम लोग अगर संकल्पित हो जाएं कि गांधी विचार की दिसा में ठोस कदम उठाएं तो निश्यत रूप से बहुत सारी समस्याओं का समाधान तुरंत निकल सकता है चलिए जोशी साब दिनकल जोशी साब एक अरब के देश में अंदर से इतना संकल्पित धोना वह आ अवारे लगर रास्ता निकालना है तो कुछ और निकालना पड़ेगा सिर्फ आदर्शों की बात करने से काम नहीं होगा पाठक साब इस गांधी के दर्शन सिधान और अपना दिमाग इस दोनों कॉम्बाइन कर लिजेगा तो जैसे एक टीचर ने कहा दो विज्याथी को क आने मिट्टी के बरतन में सर्षो का तिल लेाना तो फोर्शों कर दोन लाया, एक का अधापता था एक का पूरा था तीचर ने पुछा दुस्रे से के तो आधापता क्यों है तो कहा कि आधा हो गया तिल पर्ले से पूछ आपक से बता ओ गए गरूरु जी आपने चाह था मित्ती के बर्तर में सरसोगाते है। तो मित्ती के बर्तर ठख दिया पानी पूलिके लिए हमने। जापणि सोख लिया तो तैल जाल ग्या पुरा कपुरा हो गया। तो गौंधी का सिधन्ध, गौंधी का धिर्शन और अपना दिमाग। अप्लिकेश्ट रफ माइड इस मोरी बॉर्टन देन नॉलेंच जो अच्छी चीज़ें स्विकार करें गांदी हमेशा कारता था कि मेरा फॉल्वर मत करें अपनी इग्जाम्पूल आप अपने जीवन में स्वेश्ट करो आप भी गांदी बंदा आओ एक लास सवाल मैं देनकर जोशी साथ से पूछना चाहता हूं अगर आज के परिवेश में घांधी जिन्दा होते तो क्या सोच रहे होते už सब्सकराथ हैंा॥ या तो जैल में होते या पाकल खाने में होते हैं है अज हमारे सामने में जो महोर है इसके एगल जी कुछ कैके रोग स्विकार इतना जल्म नहीं कै रहेंगे लेकिन आज के परिविश में एक गांधी से काम नहीं बनेगा कम सो गांधी हमारे पास होगे तो यह एक काम बनता है अज़ा एक सवाल और निकलके आया नीचे से कि अगर गांधी जिन्दा होते तो क्या अन्ना के अंडोलन को समर्थन करते है और वैसे मेरे कहाल से यह सवाल तो प्रिस्टिया जो पैदा हुई है यह एक सवाल का अंतिम जहां पर जिये परी चर्चा है उसका अंतिम दौर यह निकल कर आया कि अगर गांधी अगर जिन्दा होते तो आज शायद हम ये चर्चा नहीं कर रहे होते पर उन्तु बात एक और है कि कहीं ने कहीं युवापीडी और गांधी के बीच के विचारों के सामनजश्य के लिए आज की युवापीडी को गांधी को पढ़ना पड़ेगा समझना है मगर सभी से बड़ा यहां यह चोटा सा इंसान है और अगर यह प्यार करें तो धड़ती स्वर्ग समान है हमें उस लहजे के साथ जीना पड़ेगा और गांधी के लिए एक शब्द कहना चाहता हूं पंक्तियां कहना चाहता हूं कि जिन्दा है वही जिसका विश्वास जिन्दा है और वही शाद गांधी है जिसका आज भी उस वक्त जब गोली खाई ती जब हेराम शब्द निकले तब भी उनके दिल और जहन में कई विश्वास था कि हिंदुस्तान मुझे माने गा और इस विचारों के साथ कई ने कई वह बहेगा यूआ शक्ति भी बहेगी आज नहीं आज के बाद भी बहेगी कि बार इस वह बहेगी बहेगा प्रॉब कि अबड़र लाला झाल ये बहेगा भी आज थायूआ नहीं